नमस्कार दोस्तों स्वागात है आपका एश्टरी हिंदी के यूटूब चैनल में देखिया आज मैं इस वीडियो में बायोलाजी यानि ज्यू विज्ञान के 300 महतपूर प्रस्म लाया हूं इंपोर्टर बात को तो रेलवे ग्रूप डिंग, अस्किस्टेन लोकोपाइट, टेकनिसियन और अनिक गॉवर्मेंट परिछाओं के लिए महतपूर है आई होप आपके वीडियो पसंद आए अगर आपके वीडियो पसंद आए तो प्लीज एक लाइक जरू करेगा और हमाय मैं रेलवे, बैंकिंग और SST के धेर सारे कोर्सेज बना रहा हूँ तो अने अकैडमी का लर्निंग आप डाउनलोड करके वहां से आप मुझे फॉलो करके मेरे दोरा बनाए के लबग सभी कोर्सेज और लेसंद देख सकते हैं तो उसका लिंक आपको नीचे मिल जाएगा अब चायक कारक के रूप में दरबडो को रजतित यानी रंगने के लिए किया जाता है अगला कोर्शन दिखते हैं अमर बेल यानी कसकूटा है राइट अंसर बात के इसका राइट आंसर है सिकेंड यानी पूड तना परजीवी अमर बेल कसकूटा जड बीठीन पीले का पूड तना परजीवी है इसके द्वारा उत्पन चूसकान पोष्ट पौधे के अंदर प्रवेश करके जायलम तथा फ्लोयम से संबन असापित करता है तथा भोजन जल तथा खनीजलवण और सोशित करता है अगला कोश्चन देखते हैं पादपो और प्राडियों में यह अंतर है कि पादपो में राइट अंसर बात के जिसका राइट अंसर है थार्ड यानी अस्थान अगत बृध्धी होती है पादपो और प्राडियों में यह अंतर है कि पादपो में अस्थान अगत बृध्धी होती है जबकि प्राडियों में चलन होता है अगला सजार सूच मनलिकाएं होती हैं जिनने व्रिकाडू या नेफ्रान कहते हैं नेफ्रान व्रिक्य की कार्यात्मक इकाई है नेफ्रान को उसरजन इकाई भी कहा जाता है अगला कोशन देखते हैं निमलिकित में से किसे कोशिका का उर्जा केंदर कहा जाता है इसके जो राइट अंसर होगा Oga Fort यानि माईक्रो कांडिया माईट्रो कांडिया को कोशिका का उर्जा केंदर कहा जाता है यहाँ पर आहार अड़ों की उर्जा फ्रयोग में आने वाली उर्जा में बदली जाती है और एडेनोसिस, ट्राइफासफेट अड़ूं में संग्रहित कर दियाती है अगला कोशन देखते हैं कौन सा बिटामिन हमारे सरीर में सबसे अधिक तिप्रता से बनता है तिसके जो राइट अंसर होगा ओगा D यानि बिटामिन D बिटामिन D हमारे सरीर में सबसे अधिक तिप्रता से बनता है सूर के प्रकास में सरीर में बिटामिन D का निर्बार उड़ता है अगला कोशन देखते है हमारे सरीर का किन कोशिकाओं में सबसे कम पुनर योजित सकती होती है तो इसका जो right answer होगा होगा first यानि मस्तिस कोशका है हमारे सरीर की मस्तिस कोशकाओं में सबसे कम पुनर योजी सकती होती है अगला question देखते हैं diastase enzyme का stroke है इसका जो right answer होगा होगा first यानि लार गरंथी diastase enzyme का stroke लार गरंथी है यह starch को maltose और फिर dektose में तोड़ता है कोशन देखते है माइक्रो प्लाज्मा जिस रोग से संबंध है वह निम लिख्यत में से किस अवयोग को प्रभावित करता है the right answer होगा first यानि स्वास शंबंधी माइक्रो प्लाज्मा की फोज लूई पास्चर ने की थी इससे मनुस्यों तथा जानवरों में निमोनिया हो जाती है जिससे स्वसंतंध प्रभावित होता है अगला question देखते हैं निम्न में से किसको RBC का कब्रिश्थान कहा जाता है जिसका जो right answer होगा second यानि प्लीहा प्लीहा रक्त के पुराने रक्त यानि RBC को नश्ट कर देता है इसलिए इससे RBC का कब्रिश्थान कहा जाता है अगला question देखते हैं मानाव सरीर की सकसे बड़ी मिस्त्रित कंथी है जिसका जो right answer होगा third यानि अगनाश है मानाव सरीर की सकसे बड़ी मिस्त्रित कंथी है यह उदर गुहा में आमासे के पीछे इस्थित लगवग 15 सीमी लंबी गुलावी रंग की मिस्त्रित ग्रंथी है मनुस के अगनासे में लगव 15 से 20 लाग अन्तस राविक उसकाएं होती है जिसे लैंठार हैंस की डिपिकाएं कहते हैं चलिए अगला कोश्चन देख लिएते हैं गलसुवा एक वाइरल रोग है जो सुजन पैदा करता है गलसुवा का कारक मंपस वाइरस है इस रोग में लार गरंते प्रहावित होती है इस रोग के बिशाडों का प्रसार रोगी की लार से होता है एक दो दिन बुखार रहने के बाद करक के नीचे इफ्थित पैरोडिट गरंती में सुजन आ जाती है इसके लिए टेरा माइस्सीन का इस इंजेक्शन लेना चाहिए अगला कोश्चन दिखते है तन्तु आहार में सामिल है इसका जोड़ाई टनसर होगा ओगर्थ थर्ड यानि सेलूलोस सेलूलोस एक पाली सैकिराइड है जो ग्लुकोर्ज का बना होता है या तन्तु आहार के रूप में लिया जाता है परन्तु इसके पाचन के लिए इंजाइम अनुपस्थित होने के कारण सरीर में इसका पाचन नहीं हो पाता है अगला कोश्चन दिखते हैं मूत्र का और शामान में घटक है इसका जो राइट अन्सर का ओगर थर्ड यानि अल्ब्यू मीन मूत्र में अल्ब्यू मीन नहीं होता है इसके उपस्थिती को अल्ब्यू नीरिया करते हैं सामान ने मूत्र में 95% जल, 2% लवर 2.6% यूरिया, 0.3% यूरिक एसिड जथा Creatineine होती है अगला कोश्चन देखते है पादफ द्वरा बड़ी मात्रा में आपेच्छे तत्व है तो इसका जो राइट अन्सर करोगा ऊपकास सिकेन यानि न annat्डोजन पादफ द्वरा बड़ी मात्रा में आपेच्छे तत्व नाड़ोजन है पौधे इसे वाई मंडल से प्राप्त करते हैं यह तत्तु पौधों में प्रोटीन तथा न्यूक्लिक अमले के नेवार के लिए मुख रूप से उत्तरदाई होते हैं अगला कोशन देखते हैं निम्न में से किस यूग का विविर्थ प्रकार कास परिसंचरण तंत्र है जिसका जुरायट अंसर होगा होगा थर्ड यानि काक्रोज और सिल्वर फिस संग आर्थो फोडा के सभी चंतू में उतक द्रब्वे एवं रक्त से भरे असममित पात्रो का बना खुला परिसंचरण तंत्र होता है अगला कोशन देखते हैं निम्निक्षित में से कौन सा मलेरिया पैदा करता है मलेरिया रोक प्लाजमोडियम नामक परजी भी प्लाजमोडियम मादा एनोफिलेज नामक बच्छर के सरीर में आस्रे लेता है अगला कोशन देखते हैं जोड पर यूरिक एसिट क्रिस्टलों का एकत्र हो जाना कारण है इसका जो राइट अंसर होगा ओगा फर्स्ट यानि गठिया का जोडो के दर्द को गठिया या वात रोक के नाम से भी जाना जाता है गाउट के दर्द में अस्ति संदियों में सिट्रिक अमले के क्रिस्टल जमा हो जाते हैं जिससे संदियों में दर्द मासूस होता है अगला कोश्चन देखते हैं नाइट्रोजनी आहार है इसका जुनाइट अंसर होगा ओगर्थर्ड यानि प्रोटीन नाइट्रोजनी आहार प्रोटीन है प्रोटीन के प्रमुख इस्त्रोथ हैं दूद, अंडा, फली, बादाम, दाल, सोयवीन, पनी, माश, मशली, अंडे की जर्दी आधी अगला कोश्चन देखते हैं निमलिखित में से कौन सा रोग नाइट्रेट संदूसित भोजन तथा जल के उपभोग द्वारा होता है राइट अंसर बात के इसका राइट अंसर है थार्ड यानि ब्लू बेबी अगर भोजन तथा जल में नाइट्रेट की मात्रा अधिक हो जाती है तो वह सरीर के लिए हानिकार होता है खास कर बच्चों में जानलेवा होता है या इमोगलोबीन के साथ किया करके मेथे मगलोबीन बनता है जो आक्सीजन समवहन को रोग देता है जिसे ब्लू बेबी सिंड्रोम कहते हैं अगला कोश्चन देखते हैं निमन में से किस कसी रुकी में बही कंकाल नहीं होता जो राइट अंसर होगा ओगफोर्थ यानि कांट्रिक थीज कांट्रिक थीज कसी रुकी में बही कंकाल नहीं होता है एमफिविया, मैमेलिया तथा एवीज में बही कंकाल होते हैं अगला कोश्चन देखते हैं निमन में से कौन से साखा जीवित जीवो की उन्ही जातियों की अपने निर्जीव परिवेस के साथ अंतरक्रिया से संबन्दित हैン अगला कोश्चन देखते हैं निमन में से किस कोशिकाम को एटम बं करते हैं उगफोर्थ यानि लाइसो सुम लाइशो सोम को इसका अंदर किसी भी बाय पदा जैसे बैक्टीरिया आधी को नश्ट कर देते हैं यदि छती ग्रस या मृत को सिकाओं को नश्ट करने की आउशत्ता हो तो ये अपनी जिल्ली तोड़कर एक अही बार में अपना सारा द्रव मुक्त कर देते हैं चुकि इस क्रिया में से ये स्वयम भी नश्ट हो जाता है इसलिए इसको आत्मघाती थैली भी कहते हैं अगला कोश्चन देखते हैं आस्ट्रियो साइड पाय जाते हैं इसका जो राइट अंसर हो का ओगर फर्स यानि अस्थी में अस्थ्रियो साइड अस्थियों में पाय जाते हैं कांडरो साइड उपस्थी में तथा थामबो साइड रुधीर में पाय जाता है अगला कोश्चन देखते हैं एलो सोम होते हैं इसका जो राइट अंसर हो का ओगर फोर्थ यानि लिंग गुर्सोत Allosome Link गुर्णसूत्र होती है मनुस में तेज चूरी गुर्णसूत्र होती है 22 जोड़ी गुर्णसूत इस्तरियों में और पुर्थों में समान और अपने-अपने समजात होते हैं इन्के स्वजान गुर्णसूत या Artosome कहते है उनला क्वेशन देखते हैं दूद को दही में इसकंदित करने वाला इंजायम है इसका जो राइट अंसर होगा होगा फर्श यानि रेनिन रेनिन अपनी पूर अवस्था में प्रो रेनिन के रूप में होता है जिसे HCl सक्री रेनिन में बदलता है रेनिन दूद में गुलनसील, प्रोटीन, कैसीन को कैलसियम, पैराकैसीनेट में बदलकर दूद को दही में परिवर्टित करता है अगला कोशन देखते है लाल रक्त कडिकाओं का औसर जीवन का लगवक कितने समय का होता है जिसका जो राइट अंसर होगा, ओगस सिके निनी 100-120 दिन लाल रक्त कडिकाओं को औसर जीवन का 120 दिन का होता है प्लीहा या तितली इसके बाद के आरबीसी को नश्ट कर देती है अगला कोशन देखते है पूलियों की रोगथाम के लिए पहली फ्रभावी वैक्सीन किस ने बनाये थे इसका जो राइट अंसर होगा, ओगस सिके निन, जोनस ई शाल पीलिया वाइरस रोगथाम के लिए पहली प्रभावी वैक्सीन जोनस ई साल ने बनाई, इसे सालक टिका कहा जाता है अगला question दिखते है मीन माता रोग किस कारण से हुआ था तो इसका जो right answer होगा फर्स यानि मीन माता रोग टोचा cancel हो जाता है option number second ऍाइटन से अगला question दिखते हैं जुकाम यानि मामली ठंड का कारण क्या है जुकाम यानि मामली ठंड का कारण बिसाडू यानि वायरस होता है option number third राइट अंसर अगला question दिखते हैं तूटी हड्डीयों को जोडने के लिए जिमलिखेत में से किसका प्रयोग किया जाता है तो टूटी हड्डियों को जोडने के लिए प्रास्टर आफ पेडिस का प्रयोग किया जाता है या जिपसम से पनाया जाता है ओप्शन नम्मर फॉर्थ राइट अंसर अले कोशन दिखते हैं विश्व में सबसे लंबा पौधा कौन सा है तो इसका जो राइट अंसर होगा होगा फर्ष यानि यूके लिप्टस विश्व का सबसे लंबा पेड कोश्ट रेड बूल है जो 115 दस्मलों 56 मीटर तक उचा है तूसरे अस्थान पर अस्ट्रेलिया मांटेनेस है जिसके उचाए 99 बिश्व मेटर है लेकिन दिये गए विश्व में सा यूके लिप्टस ही सही अपसन होगा अगला कोश्चन दिखते है वह एक मात्र पच्ची कौन सा है जो पीछे की ओर उता है इसका जो राइट अंसर होगा वह फर्स यानी कुणजन पच्ची जो की आगे पीछे दुनों तरफ उर सकते है अगला कोश्चन दिखते है निम्न में से कौन सा एक बिलुप्त प्राड़ी है तो इसका जो राइट अंसर होगा वह फर्स यानी यात्री कपोट यात्री कपोट जिसे जंगली कभूतर भी कहा जाता है उत्तरी अमेरिका में पाया जाता था जो अब एक बिलुप्त प्राड़ी है अगला कोश्चन दिखते है उपोट दूद कौन उत्पन करता है तो इसका जो राइट अंसर होगा वह सिक्ट यानी पच्ची कपोट दूद पच्चियों मुक्यता कभूतरों दौरा उत्पन किया जाने वाले एक स्त्राव है जो दूद के समान होता है अगला कोश्चन देखते है रेसम का उत्पादन किस से होता है तो इसका जो राइट अंसर होगा ओगा थर्ड यानी रेसम कीट के लारवा से रेसम कीट के लारवा से रेसम का उत्पादन किया जाता है रेसम कीट की पालन के अध्यान को सेरी कल्चर कहते है अगला कोश्चन देखते है निमलिक्षित में से अंडा देने वाला अस्तन पाई कौन सा है जिसका जो राइट अंसर होगा ओगा 4 यानी कंटीला चीटी 4 मोनो ट्रिम्स ऐसे अस्तन पाई जीव है जो बच्चों को जन्म देने के बजाए अंडे देते हैं वर्तमान में मोनो ट्रिम्स केवल आर्ट स्टेडिया और न्यू गीनिया में पाया जाते हैं अगला पॉस्चन देखते हैं निमलिक्षित में से किस के उपस्थित के कारण गिरिगिट रंग बदलता है तो गिरिगिट अपना रग वर्ड की लवक वर्ड के कारण बदलता है अफसर नुम्बर सेकेंड राइट अंसर वर्ड की लवक अगला कोश्चन देखते हैं दिल का दौरा किस कारण से होता है इसका जो राइट अंसर को ओगा थर्ड यानि दिल का दौरा हिर्दय में रख्त की आपुलती में कमी के कारण होता है अगला कोशन देखते है जैव निमनिक्रित अपसिस्ट को किसकी सहता से उपयोगी पदार्थ में रूपांतित किया जा सकता है जैव निमनिक्रित अपसिस्ट को जिवारू के सहता से उपयोगी पदार्थ में रूपांतित किया जा सकता है अगला कोशन देखते हैं किस चीज को अधिक खाने से ही केवल प्रित्वी की अधिक जनसंख्या का वहरण फोसर किया जा सकता है फिर राइट अंसर बात के समा से इसका राइट आंसर है थर्ड यानी वनस्वति उत्पाद वनस्वति उत्पाद को अधिक खाने से ही केवल कईत्वी को अधिक जनसंख्या का वहरण पोसर किया सकता है अगला कोशन देखते हैं हमारे सरीर में त्वचा की सता के नीचे मौझूद वसा किसके औरोधक का कारे करती है तर जुराइट अंसर होगा ओगा फर्ष यानि सरीर के उस्मा की छती हमारे सरीर में त्वचा की सता के नीचे मौझूद वसा सरीर के उस्मा के औरोधक का कारे करती है चलिए अगला question देखते हैं कुकूर मुट्टा यानि मश्रूम की खेति उपयोगी नहीं होती है इसका जो राटा अन्सर होगा ओगा सेकेड यानि सस्य रोगों के जैवेक नियंतरण में कुकूर मुट्टा एक प्रकार का कवक है मश्रूम की खेति आर्थेक दिश्टे से लावदारी होने के अत्रिक बायो गैस उत्पादन क्रिसी अपसेस के पुनर चक्र तथा कैंसर के निवारर में भी उपयोगी होती है सस्य रोगों का जैवेक नियंतरण के कार पर जीविता, साक भाचता या अनप्राक्तिक तन पर निर्भर करता है अगला कुशन देखते है मधुमक्खी में पूम्प धूम्प द्रोन होते है इसका जुराइट अंसर होगा फर्स यानि जन नच्छम नर मधुमक्खी में पूम्प धूम्प ड्रोन जन नच्छम नर छोटे हैं अगला कुशन देखते है किस उतक के नक, खुर और सींग बने होते हैं जिसका जुराइट अंसर होगा ओगा थर्ड यानि कीरे टीन के इरिटीन में प्रोटीन पाया जाता है या नर, खुर और सींग में पाया जाते हैं अगला कुशन देखते है पूरुस में पूरुसत्त के लिए कौन सा गुरुसुत्रे सायोजन उत्तरदाई है इसका जुराइट अंसर होगा ओगा फोर्ड यानि एक्स वाई पूरुस में पूरुसत्त के लिए एक्स वाई गुरुसुत्रे सायोजन उत्तरदाई है जबकि इस्त्रे के लिए एक्स एक्स साही है अगला कुशन देखते है किस कारण से स्टोन कैंसल होता है इसके राइटन से बात करें इसके राइटन से रफ़र्शन अमल वर्षा एसेड ग्रे, सलफर और नैट्रोजन आक्साइड के कारण अमली वर्षा होती है वर्षा के जल में इसके मिल जाने के कारण वर्षा का जल अमली हो जाता है जब सफेज संग मरमर का कैलसियम कार्बोनेट अमले जल के साथ अभिक्रिया करता है तो संचार होता है इसे स्टोन कैंसर के रूप में जाना जाता है अगला question देखते हैं कला और सिल्प में प्रियोग किया जाने वाले किस रसायन से एनीमिया और लियूकीमिया हो जाता है अगला question देखते हैं काकरोज जल में जीवित नहीं रह सकता क्योंकि उसका स्वसन अंग है तो फिलाल इस वीडियो में इतना ही अगर आपके वीडियो पसंद आयो तो प्लीज एक लाइक ज़रू करिएगा आपसे share भी कर सकते हैं किसी social media handle पर जीसे कि दूसरों मिले तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में हमारा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद कर दो मा अन्यवा से एक निरा रहाद कर दो